Hello friends, good evening, welcome to all time study channel. अनेक शब्दों के लिए एक शब्द पार्ट सेकंड मैं आपके सामने लेके आई हूँ, जिसमें हम जो है यहाँ पे पार्ट सेकंड में वन वर्ड सब्सटीट्यूशन डिस्कस करेंगे। फर्स्ट वन वर्ड सब्सटीट्यूशन आपकी स्क्रीन पर, किसी को सावधान करने के लिए कही जाने वाली बात, तो आंसर होगा वहाँ पे चेतावनी। किसी वस्तु का चौथा भाग, तो आंसर होगा चतुर्थांश। किसी काम या व्यक्ति में छिद्र या दोष निकालने का कार्य, तो छिद्रान्वेषण। कर्मचारियों आदि को छांटकर निकालने की क्रिया, तो छंटनी। किसी भी बात को जानने की इच्छा, तो जिज्ञासा। कुछ जानने या ज्ञान प्राप्त करने की चाह, तो जिज्ञासा। किसी के संपूर्ण जीवन के कार्यों का विवरण, तो जीवन चरित्र के अंतर्गत आएगा। कांटेदार झाड़ियों का समूह, तो झाड़ झंखाड़। किसी ग्रंथ या रचना की टीका करने वाला, तो टीकाकार। किराए पर चलने वाली मोटर गाड़ी, तो आंसर होगा टैक्सी। किसी पद अथवा सेवा से मुक्ति का पत्र, त्याग पत्र। किसी भी पक्ष का समर्थन न करने वाला, तो तटस्थ। कोई काम या पद छोड़ देने के लिए लिखा गया पत्र, तो त्याग पत्र। कुछ निश्चित लंबाई का कपड़ा, तो उसको बोलते हैं थान। किसी के पास रखी हुई दूसरे की वस्तु, तो धरोहर या अमानत या धाती। कपड़ा साइन का व्यवसाय करने वाला, तो दर्जी। किसी के साथ संबंध न रखने वाला, तो निसंग। कही हुई बात को बार बार कहना, तो शिष्ट पेषण। किसी आरोप के उत्तर में किया जाने वाला आरोप, तो प्रत्यारोप। किसी टूटी फूटी वस्तु का पुनर्निर्माण, तो पुनर्निर्माण होगा। किसी देवता पर चढ़ाने के लिए मारा जाने वाला पशु, तो वहाँ पे आंसर होगा बलि। किसी पद पर जो पहले रहा हो, तो भूतपूर्व। किसी बात का गूढ़ रहस्य जानने वाला, तो मर्मज्ञ। किसी मत को मानने वाला, तो मतानुयायी। कम खर्च करने वाला मितव्ययी। कर्म के अनुसार, तो यथाकर्म। किसी विषय को विशेष रूप से जानने वाला, तो आंसर होगा यहाँ पे विशेषज्ञ। किसी काम में दूसरों से बढ़ने की इच्छा, तो यहाँ पे आंसर होगा स्पर्धा।
किसी खास शर्तों द्वारा कोई कार्य करने का समझौता तो आंसर होगा संविदा। खाने से बचा हुआ झूठा भोजन तो उच्छिष्ट। खाने योग्य पदार्थ तो खाद्य। खाने की इच्छा तो भूषा। खून से रंगा हुआ तो रक्त रंजित। खेलने के मैदान को क्या कहेंगे? क्रीड़ा स्थल, प्लेग्राउंड। गिरा हुआ को क्या बोलेंगे? पतित। घर बसाकर स्थित यानी कि गृह बसाकर स्थित तो गृहस्थ। ग्राम का रहने वाला ग्रामीण। गोद लिया हुआ पुत्र तक। गोपों को घेरा बाँध कर नाचने की क्रिया तो रास। गुरु के समीप रहने वाला विद्यार्थी तो अंत अंतेवासी। गुरु दोषों का विवेचन करने वाला तो आलोचक। गणित शास्त्र के जानकार तो गणितज्ञ। गंगा का पुत्र तो गांगे। ये रिपीट है लास्ट। घास छीलने वाला घसियारा। घूस लेने वाला या रिश्वत लेने वाला तो घूसखोर या रिश्वतखोर। घुलने योग्य पदार्थ तो घुलनशील यानी कि सोल्यूबल। घृणा करने योग्य तो घृणास्पद। घूम फिरकर सौदा बेचने वाला तो फेरी वाला। चार वेदों को जानने वाला चतुर्वेदी। चार राहों वाला तो चौराहा। चेतन स्वरूप की माया तो चिदिलास। चूहे फंसाने का पिंजड़ा तो चूहेदानी। चौथे दिन आने वाला ज्वर तो चौथिया। चारों ओर की सीमा तो चौहद्दी। चारों ओर जल से घिरा हुआ भूभाग तो उसको बोलते हैं टापू। चोरी छिपे चुंगी शुल्क आदि दिए बिना माल लाकर बेचने वाला तो तस्कर। चौपायों के बांधने का स्थान तो इसको बोलते हैं थान। चार मुखों वाला तो चतुरानन। चिंता में डूबा हुआ तो चिंतित। चुनाव में अपना मत देने की क्रिया तो आंसर होगा मतदान। छिपे वश में रहना छद्मवेश। छात्रों के रहने का स्थान छात्रावास। छह महीने के समय से संबंधित छमाही। छत में टांगने का शीशे का कमल या गिलास तो जिसमें मोमबत्तियाँ जलती हो तो उसको बोलेंगे फानूस। छोटे कद का आदमी तो उसको बोलेंगे बोना। छह कोने वाली आकृति तो षटकोण। छह छह महीने पर होने वाला तो मासिक। छूत से फैलने वाला रोग तो संक्रामक। छह मुँह वाला तो षण्मुख या षडानन।
जो कभी न मरे वो होगा आपका अमर। जो पढ़ा लिखा न हो अनपढ़। जो अक्षर जानता हो उसको बोलेंगे साक्षर यानी कि लिटरेट। जो दूसरों पर अत्याचार करे तो अत्याचारी। जो दिखाई न दे तो अदृश्य। जो कभी नष्ट न हो अन अनश्वर। जो उच्च कुल में उत्पन्न हुआ हो कुलीन। जो क्षमा के योग्य हो क्षम्य। जो कम बोलता हो मितभाषी, जो अधिक बोलता हो वाचाल। जो सब जगह व्याप्त हो सर्वव्यापक। जो देखने योग्य हो दर्शनीय। जो कुछ न करता हो अकर्मण्य। जो पुत्र गोद लिया हो तो दत्तक। जो मान सम्मान के योग्य हो तो माननीय। जो नष्ट न होने वाला हो तो अविनाशी। जो किसी का पक्ष न ले तो तटस्थ। जो परिचित न हो अपरिचित। जो स्थिर रहे स्थावर। जो वन में घूमता हो वनचर। जो इस लोक से बाहर की बात हो अलौकिक। जो धन का दुरुपयोग करता है, जो धन का गलत प्रयोग करता है तो होगा आपका अपव्ययी यानी कि खर्चीला। जो कानून के विरुद्ध हो तो अवैध, और जो कानून के अकॉर्डिंग हो वो बोलेंगे वैध। जो पहले न पढ़ा हो तो अपठित। छिपे वेश में रहना तो छद्मवेश। छात्रों के रहने का स्थान तो वहाँ पे जहाँ पे छात्र रहते हैं वो होता है आपका छात्रावास। छः महीने के समय से संबंधित तो छः माही बोलते हैं। एक साल में हो तो सालाना। छत में टांगने का शीशे का कमल या गिलास जिसमें मोमबत्तियाँ जलती हैं तो उसको बोलते हैं फानुस। छोटे कद के आदमी को बोलते हैं बौना। छह कोण वाली आकृति को बोलते हैं हेक्सागन यानी कि षटकोण। छः छः महीने पर होने वाला तो षण्मासिक। छूत से फैलने वाला रोग तो संक्रामक। छह मुंहों वाला तो षण्मुख या षडानन। जो कभी न मरे उसको बोलते हैं अमर। जो पढ़ा लिखा न हो वो होता है अपढ़ या अनपढ़। जो अक्षर पढ़ना लिखना जानता है उसको बोलते हैं साक्षर। और जो दूसरों पर अत्याचार करे उसको बोलते हैं अत्याचारी। जो दिखाई न दे उसको बोलते हैं अदृश्य। जो कभी नष्ट न हो वो होता है अनश्वर। जो उच्च कुल में उत्पन्न हुआ हो उसको बोलते हैं कुलीन। जो क्षमा के योग्य हो क्षम्य। जो कम बोलता हो मितभाषी, जो अधिक बोलता हो वाचाल। जो सब जगह व्याप्त हो सर्वव्यापक। जो देखने योग्य हो दर्शनीय। जो कुछ न करता हो अकर्मण्य। जो पुत्र गोद लिया हो तो दत्तक। जो मान सम्मान के योग्य हो माननीय।
जो नष्ट न होने वाला हो अविनाशी, जो किसी का पक्ष न ले तटस्थ, जो परिचित न हो अपरिचित, जो स्थिर रहे स्थावर, जो वन में घूमता हो वनचर, जो इस लोक से बाहर की बात हो अलौकिक, जो धन का दुरुपयोग करे अपव्ययी, वैसे हमारे ये हो गए थे। जो बूढ़ा न हो अजर, जो कभी जो हो सकता है वो संभव, जो आमिष नहीं खाता तो निरामिष, जो पहरा देता है पहरी, जो दूसरों पर अत्याचार करे अत्याचारी, ये रिपीट हो गए आपके। जो टुकड़े टुकड़े हो गए हो जिसके तो खंडित, जो क्षमा के हो गए क्षमा, ये भी रिपीट हो गया। जो किसी की ओर से है प्रतिनिधि, जो बहुत जानता है बहुज्ञ, जो स्त्री कविता लिखती है कवित्री, जो पुरुष कविता रचता है उसको बोलते हैं कवि, और जो शत्रु की हत्या करता है उसको बोलते हैं शत्रुघ्न, और जो मांस का आहार खाता मांसाहारी, जो शाक का आहार खाता है वो शाकाहारी, और जो फल का आहार खाता है फलाहारी, जो विज्ञान जानता वो है वैज्ञानिक, जो व्याकरण जानता है वो है वैयाकरण, जो लोक में संभव न हो अलौकिक, जो स्वार्थ चाहता है स्वार्थी, जो परमार्थ चाहता है वो है परमार्थी, जो देखने में प्रिय लगता है प्रियदर्शी, और जो आसानी से प्राय है वो है सुलभ, और जो दूसरों के अधीन है वो है पराधीन, और जो मन को हर ले वो है मनोहर, और जो धर्म करता है वो है धर्मात्मा, जो सांप पकड़ता है वो है सपेरा, और जो पीने योग्य हो वो है पेय, जो नाचता है वो है नृत्यकार, जो अभिनय करता है वो अभिनेता, जो कुछ नहीं जानता वो अज्ञ, जो अग्र की बात सोचता है वो है अग्रशोची, जो नया आया हुआ हो तो नवागंतुक, जो भू के गर्भ का हाल जानता हो तो भू गर्भविता, जो कह न जा सके तो अकथनीय, जो भू को धारण करता है भूधर, जो सर्वशक्ति संपन्न है वो है सर्वशक्तिमान, जो कर्तव्य से च्युत हो गया वो कर्तव्यच्युत, जो वर्णन के अतीत है तो वर्णातीत, जो स्त्री सूर्य भी न देख सके है सूर्य पाशा, जो अत्यंत कष्ट से निवारित किया हो जा सके तो दुर्निवार, जो आग्रह सत्य हो तो सत्याग्रह, जो मुकदमा दायर करता है वादी, जो अश्व घोड़े का आरोही है तो अश्वारोही, जो संगीत जानता है संगीतज्ञ, जो कला जानता है या कला की रचना करता है कलाकार, जो सरों में जन्मता है सरसीज, जो अच्छे कुल में उत्पन्न हुआ है कुलीन, जो सब में व्याप्त है सर्वव्यापी सर्वव्यापी, जो किसी की ओर से है प्रतिनिधि हो गया, जो मुकदमा लड़ता है, लड़ता रहता तो मुकदमेबाज। जो देने योग्य है दे, जो देखा नहीं जा सकता है दृश्य, जो वचन से परे हो वचनातीत, जो कहा गया कठित, ये भी रिपीट है। जो स्त्री के वशीभूत या उसके स्वभाव का है स्त्रीण, जो बहुत बोलता है वाचाल, ये भी रिपीट है। जो स्त्री अभिनय करे अभिनेत्री, जो पुरुष अभिनय करे अभिनेता, जो दूसरों से ईर्ष्या करे वो ईर्ष्यालु, और जो शत्रु की हत्या करता है तो शत्रुघ्न, जो पिता की हत्या करते तो पितृहंता, माता की हत्या करे तो मातृहंता, जो अपनी हत्या करे तो आत्मघाती, जो पर के अधीन है तो पराधीन, जो देखने के प्रिय लगता है वो है प्रियदर्शी, जो नभ या ख में चलता है नभचर, जो द्वार का पालन करता है द्वारपाल, जो शास्त्र जानता है शास्त्रज्ञ, जो कोई वस्तु वहन करता है वाहक, जो पोत युद्ध का है युद्धपोत, जो चक्र धारण करता है चक्रधर, जो नष्ट होने वाला है नश्वर, जो सबको समान भाव से देखे समदर्शी, जो भेद या तोड़ा न जा सके अभेद, जो कठिनाई से भेदा या तोड़ा जा सके दुर्भेद, जो मापा न जा सके अपरिमेय, जो प्रमेय प्रमाण से सिद्ध न हो तो अप्रमेय, जो मापा न जा सके वो अप्रमेय, जो इच्छा के अधीन है तो इच्छाधीन, जो दूसरों के स्थान पर अस्थायी रूप से काम करे तो स्थानपत्र, जो विधि या कानून के विरुद्ध है तो अविध गैरकानूनी, जो लोक में संभव न हो अलौकिक, जो मन को हर ले मनोहर, जो अनुकरण करने योग्य हो अनुकरणीय, जो दायर मुकदमे का प्रतिवाद बचाव या काट करे प्रतिवादी, जो राजगद्दी का अधिकारी हो युवराज, जो धर्माचरण करता है तो वो धर्मात्मा, जो पुस्तकों की आलोचना या समीक्षा करता है तो वो समीक्षक समीक्षक या आलोचक होता है, जो व्याख्या करता है वो व्याख्याता, जो सांप पकड़ता है और उसका खेल करता है तो सपेरा, जो मोक्ष चाहता है तो वो है मुमुक्ष, जो स्मरण करने योग्य है स्मरणीय, जो पांचाल देश की है पांचाली, जो किसी का पक्ष न ले निष्पक्ष, जो यान जल में चलता है जलयान, जो पुरुष लोहे की तरह बलिष्ठ है लौह पुरुष, जो खाया न जा सके अखाद्य, जो सबके आगे रहता हो अग्रणी, जो नेत्रों से दिखाई न दे अगोचर, जो खाली न जाए अचूक, जो अपने स्थान या स्थिति से अलग न किया जा सके अच्युत, जो छूने योग्य न हो अछूत, जो छुआ न गया हो अछूता, जो बूढ़ा न हो अजर, जो न जाना गया हो अज्ञात। जो अपनी बात से न टले अटल। जो अपनी जगह से न डिगे अडिग। जो सबके मन की जानता हो अंतर्यामी। जो बीत गया है अतीत। जो दबाया न जा सके अदम्य। जो देखा न जा सके अदृश्य। जो देखने योग्य न हो अदर्शनीय। जो पहले न देखा गया हो अदृष्टपूर्व। जो किसी विशेष समय तक ही लागू हो अध्यादेश। जो परीक्षा में परीक्षा में उत्तीर्ण न हुआ हो अनुत्तीर्ण। जो आँखों के सामने न हो अप्रत्यक्ष। जो पूरा या भरा हुआ न हो अपूर्ण। जो किसी की ओर मुँह किए हुए हो अभिमुख। जो किसी मृत्यु को प्राप्त न हो अमर।